ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं वीसी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. इस वीडियो में हम जो हमारा जुलाई का लास्ट वीक है उसमें कौन से स्टॉक Swing trading के लिए होंगे वो देखेंगे, कौन से स्टॉक बाइंग के लिए होंगे, कौन से स्टॉक सेलिंग के लिए होंगे। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अभी हम आ चुके चार्ट के ऊपर, तो इधर देखते हैं कौन से स्टॉक हमारे बाइंग के लिए है, कौन से स्टॉक हमारे सेलिंग के लिए। तो जो हमारा पहला स्टॉक है वो है एसबीआई। अभी एसबीआई को मैंने क्यों लिया, तो मैं एक बार ड्राइंग ओपन कर लेता हूँ, सो आपको आइडिया है। तो देखिए ये चार्ट क्या है कि 200 का लेवल ब्रेक ही नहीं कर पा रहा है। एक बार डाउन साइड मिली, बाद में किया इधर से डाउन, इधर से डाउन, फिर से नीचे गया, फिर से अपर है, इधर से डाउन, फिर से अपर गया, इधर से डाउन, फिर से अपर गया, इधर से डाउन, अपर गया, हाल फिलहाल इस लेवल के आसपास है। समझ गए? तो आप देख रहे हो कि ये जो 200 का लेवल है, नियर अबाउट 200 है, एग्जैक्ट 200 नहीं है। सो जो ये 200 का लेवल है वो क्या है कि ब्रेक नहीं कर पा रहा है। कितनी बार ये वहाँ रेजिस्टेंस ले चुका है, देखिए एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार और अभी छः बार, छः बार रेजिस्टेंस ले चुका है, फिर भी वो इसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है। सो इसलिए हम इसको क्या है कि अपनी वॉच लिस्ट में बना के रखेंगे। और आप देख रहे हो कि ये क्या है कि लास्ट लो के भी नीचे नहीं जा रहा है। देखो ये लास्ट लो था, इसके नीचे नहीं गया, बाद में ये इसके नीचे नहीं गया, ये इसके नीचे नहीं, ये इसके नीचे नहीं। तो हाल फिलहाल हो सकता है कि आपको ये 200 का लेवल ब्रेक होता हुआ दिखे और ये चार्ट अबव जाता हुआ दिखे, लेकिन वो ब्रेकआउट प्रॉपर होना चाहिए। एक बार क्या है कि प्रॉपर ब्रेकआउट होने दो, बाद में आप बाइंग साइड के लिए जा सकते हो। जब तक ये आपको ऐसा ना लगे कि ये प्रॉपर ब्रेकआउट है तब तक आपको एंट्री नहीं लेनी। अगर आपको प्रॉपर ब्रेकआउट कैसे होता है, कैसे एंट्री लेनी है नहीं पता, तो वेट कीजिए, एक बार इसको अपर जाने दीजिए, बाद में ये थोड़ा नीचे आएगा और बाद में अगर ये अपर जाने का साइन देता है तब आप इसमें एंट्री ले सकते हो। इन सिंपल पुल बैक पे भी आप एंट्री ले सकते हो, क्योंकि क्या है कि ये 200 का रजिस्टेंस है वो एक थोड़ा हार्ड रजिस्टेंस है, तो अगर ये ब्रेकआउट हुआ तो आपके अच्छे टारगेट अपर की साइड देखने को मिल सकते हैं। तो जो हमारा पहला स्टॉक था वो एसबीआई था। नॉर्मली क्या है कि एक अच्छा रजिस्टेंस है तो उसका हम ब्रेक होने का वेट कर रहे हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है दीपक नाइट्राइट। अभी इसको मैं क्यों लेके जा रहा हूँ, तो आप इसमें देख रहे हो कि एक नीचे से डाउन साइड मिली, फिर से अप साइड मिला, बाद में फिर से एक डाउन साइड मिली, फिर से एक अप साइड मिला, फिर से छोटी सी डाउन साइड और ये इसको ब्रेक कर गया। तो नॉर्मली आपको इधर क्या देखने को मिला है, तो नॉर्मली आपको इधर लास्ट में कप एंड हैंडल जैसी पैटर्न बनती हुई दिख रही है। समझ गए कि एक छोटा सा राउंडिंग बॉटम बना, दूसरा छोटा सा राउंडिंग बॉटम बना और बाद में ये ब्रेकआउट कर गया।
और ब्रेकआउट देखिए एक अच्छी बॉडी कैंडल से अच्छा वॉल्यूम के साथ हुआ है, ऐसा नहीं है कि फेक ब्रेकआउट जैसा लग रहा है, नॉर्मल एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ है। और बाद में है कि चलो आपको इधर नहीं बाय करना, आपको लग रहा है कि नहीं ये हाई पे बाय हो रहा है, तो वेट कीजिए, इसको थोड़ा पुल बैक आने दीजिए, मतलब या थोड़ा अपर जाता है या तो इधर साइडवे हो जाता है, तो जो भी हाई होगा वो ब्रेक होने पे आप एंट्री ले सकते हो। तो मेरे हिसाब से एक बहुत ही अच्छा स्टॉक है, तो आप इसमें क्या है कि लॉन्ग टर्म के लिए भी एंट्री ले सकते हो एक अच्छी प्राइस पे, और एक क्या है कि शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री लेना है तो वेट कीजिए, या तो क्या है कि इस कैंडल के हाई के ऊपर भी आप बाय कर सकते हो, क्योंकि कोई कोई स्टॉक होते हैं जो डायरेक्टली ऊपर चले जाते हैं, समझ गए। सो वेट कर सकते हैं, या तो क्या है कि ये कैंडल के हाई के ऊपर भी बाय कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से क्या है कि स्टॉप लॉस और जो है क्वांटिटी कैलकुलेशन वो सब करके जाइए। So Deepak nitrite normally cup and handle बना है, इसीलिए मैं लेके जा रहा हूँ। अगर आपको सेफ एंट्री लेनी है इसमें तो वेट कीजिए पुल बैक का, उसके बाद ही एंट्री लीजिए। और दोस्तों अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कमेंट कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते हैं। अभी जो हमारा इसके बाद का स्टॉक है वो देख लेते। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है अतुल। अभी बात कर लेते कि ये स्टॉक मैं क्यों लेके जा रहा हूँ। तो इस स्टॉक में आप देख रहे हो कि आपको इसमें क्या है कि एक ट्रायंगल जैसी पैटर्न बनती हुई दिख रही है। देखो ये इधर से नीचे गया, फिर से अब वो आया, फिर से नीचे गया, फिर से अब वो आया, फिर से नीचे गया। इधर क्या है कि ये कंसोलिडेट करने लगा और बाद में इसने ये पॉइंट से ब्रेकआउट कर दिया। एक अच्छी बॉडी कैंडल से ब्रेकआउट किया है, वॉल्यूम भी अच्छा है। नॉर्मली मैंने पोजीशन ली हुई है, आप अपने हिसाब से पोजीशन ले सकते हो, क्योंकि मेरे को लगा कि अभी ये हाल फिलहाल क्या है कि एक अच्छा ब्रेकआउट हो चुका है, सो मैंने पोजीशन बना ली है और मेरा स्टॉप लॉस है ये, समझ गए क्यों मैं ये स्टॉप लॉस लेके जा रहा हूँ, क्योंकि मेरा पोजिशनल के लिए है ये स्टॉक। और अगर आप Swing trading के लिए इसको लेके जा रहे हो तो आप ये जो लास्ट लो है उसको भी अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो ये नॉर्मली क्या है कि एक अच्छा सेटअप बना रहा है, तो नॉर्मली इसमें आपको एक असेंडिंग ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा है और नॉर्मली एक अच्छा स्टॉक भी है और कितने दिन से ये कंसोलिडेट कर रहा है, तो हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में इसमें आपको एक अच्छा सा अप ट्रेंड दिखता हुआ दिखे। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते। अभी इसके बाद का जो स्टॉक है वो है टाइटन। अभी टाइटन में क्यों लेके जा रहा हूँ, पहली बात तो ये क्या है कि आप देख रहे हो कि एक डाउन साइड आने के बाद बहुत इतना ज़्यादा मूवमेंट नहीं किया है। देखो ये डाउन साइड आया, बाद में upper down side, upper down side, जो ये लास्ट रेजिस्टेंस था वहीं ये रेजिस्टेंस ले रहा है और बाद में देखो ये क्या हो गया, साइड वे हो गया, समझ गए। साइड वे होने के बाद भी ये क्या है कि लास्ट लो ब्रेक नहीं कर पा रहा था, तो इसीलिए क्या है कि मैं इसको लेके जा रहा हूँ, क्योंकि क्या है कि नॉर्मली ये रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हो चुका है और ये देखो कैंडल ब्रेकआउट वाली, समझ गए। बाद में थोड़ा नीचे भी आया, फिर से एक अच्छी कैंडल जो बोलते हैं हैमर, वो लास्ट में बनी हुई है इधर। तो हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में आपको क्या है कि एक अच्छी सी अपसाइड देखने को मिले। लेकिन एंट्री कब लेनी है, तो ये जो लास्ट हाई है वो ब्रेकआउट हो जाए तब आपको एंट्री लेनी है। स्टॉप लॉस अपना Swing trading के लिए ये लगा सकते हो और पोजिशनल के लिए ये लगा सकते हो, समझ गए। दोनों आप एंट्री ले सकते हो। टाइटन एक अच्छा स्टॉक है, तो आगे आने वाले दिनों में आपको फिर से ये 1200-1300 का लेवल टच करता हुआ दिखेगा। सो नॉर्मली ये जो लास्ट में था कंसोलिडेट, इसका ब्रेकआउट के लिए ही मैं वेट कर रहा था कि इसका ब्रेकआउट प्रॉपर हो और उसके बाद ही हम एंट्री लेंगे। सो इसका ब्रेकआउट नॉर्मली हो चुका है, ये रेजिस्टेंस के साथ हुआ है, सो इसीलिए हम इसको लेके जा रहे हैं। Swing trading के लिए आपको इसमें एक अच्छा मौका मिल सकता है क्योंकि छोटा स्टॉप लॉस और बड़े टारगेट आप इसमें सेट कर सकते हो। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो आईजीएल। अभी आईजीएल मैंने क्यों लिया? नॉर्मली ये स्टॉक चल रहा है डाउन ट्रेंड में, सो हमारा जो मेन व्यू होगा वो हम डाउन साइड एंट्री देखेंगे। देखो आप इधर से ये नीचे गया, फिर से अपर, फिर से नीचे, फिर से अपर, फिर से नीचे, फिर से अपर। इन सिंपल हम देखें तो ये डाउन ट्रेंड में भी एक चैनल में जा रहा है। इधर क्या कर रहा है, सपोर्ट ले रहा है और अपर की साइड रेजिस्टेंस ले रहा है। ओके, सो इसीलिए क्या है कि हम इसमें देखेंगे हाल फिलहाल क्या है कि एक कंसोलिडेट जोन में, तो इसको मैं क्या है कि ये सब कुछ पहले ड्राइंग निकाल देता हूँ, बाद में आपको पता चलेगा। सो ये लास्ट 2-3 दिनों से ये क्या है कि कंसोलिडेट करा है, 2 आवर्स का ये चार्ट है। तो आप देख रहे हो नीचे की साइड गया, ऊपर नीचे अपर नीचे, मतलब एक कंसोलिडेट जोन में। तो हो सकता है कि आपका ये चार्ट इधर से अपर भी जाए और डाउन भी जा सकता है, लेकिन पहला हमारा व्यू होगा वो डाउन साइड होगा, समझ गए, क्योंकि ऐसा है कि इसका ट्रेंड है वो डाउन ट्रेंड है, इसीलिए। तो अगर ये क्या है कि इधर से ये चैनल का डाउन साइड ब्रेकआउट कर देता है तो हम डाउन साइड के लिए जाएंगे, लेकिन जब ये अपर की साइड ब्रेकआउट करेगा तब हम क्या करेंगे, मान लेते कि ये इधर से अप साइड ब्रेकआउट करेगा तो हम वेट करेंगे, क्योंकि एक बार ये इधर से 420 का लेवल है वो ब्रेक होगा, बाद में थोड़ा अपर जाएगा, नीचे जाएगा और फिर से ये हाई ब्रेक करता है, तब हम मानेंगे कि इसमें अभी अप ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है, समझ गए। सो हम जब अपसाइड जाएगा तब थोड़ा वेट करेंगे कि पुल बैक टाइप दे और उसके बाद ये क्या है कि अपनी जर्नी आगे कंटिन्यू करे। लेकिन जब हम डाउन साइड के लिए देखेंगे तो इसका अगर प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाता है डाउन साइड एक अच्छी बॉडी कैंडल के साथ, तब हम सेल साइड के लिए एंट्री ले सकते हैं। लेकिन जब अप साइड हो तब थोड़ा सा पुल बैक का वेट करो, क्योंकि ये ट्रेंड चेंज कर रहा है उस टाइम, तो हो सकता है कि आप क्या है कि जो अपना फेक ब्रेकआउट है उसमें फंस जाओ। सो बेटर यही रहेगा कि उसको कंफर्म करने दो कि नहीं अभी ये डाउन नहीं जाएगा। सो इसीलिए जब अपर के साइड देख रहे हैं हम तो थोड़ा सा पुल बैक का वेट करेंगे। डाउन साइड आप क्या है कि अच्छी बॉडी कैंडल, रेड कलर की कैंडल वॉल्यूम अगर आ जाता है तो सेल साइड के लिए जा सकते हो। तो नॉर्मली ये चैनल का प्रॉपर अगर ब्रेकआउट कोई भी एक साइड हो जाता है तो आप इसमें एंट्री ले सकते हो, लेकिन देखिए किस साइड ये एंट्री दे रहा है। अभी इसके बाद का और आखिरी जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते। इसके बाद का और आखिरी जो हमारा स्टॉक है वो है हीरो मोटर को।
आगे भी मैंने इसको डिस्कस किया था, आगे मैंने बाय साइड के लिए डिस्कस किया था। अभी मैं पहला इसमें प्रीफर कर रहा हूँ सेल साइड। अभी सेल साइड में क्यों प्रीफर कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि ये सेल साइड जाएगा ही, बाय साइड हम थोड़ा वेट करेंगे, सेल साइड हम क्या है कि जा सकते हैं। तो सेल साइड में क्यों जा रहा हूँ इसमें, तो आप देख रहे हो कि ये भी एक हाल फिलहाल एक चैनल में फंसा हुआ है। तो चैनल में भी देखो एक एग्जैक्टली सपोर्ट ले रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है, सब कुछ चैनल के अंदर ही अपर नीचे हो रहा है। तो जब भी ये चैनल में है और एक अच्छा मुंह दे चुका है, ऐसा नहीं है कि एक कंसोलिडेट जोन में, तो अगर ट्रेंड के हिसाब से देखें तो ये बाइंग साइड बेस्ट है। लेकिन जब हम इसको वन वीक के हिसाब से देखते हैं तो ये जो अपर की लाइन है ये इसकी रेजिस्टेंस लाइन है। तो इसका अगर ब्रेकआउट हो जाता है तब हम बाइंग के लिए जाएंगे, लेकिन जब तक इसका ब्रेकआउट नहीं होता तो हाल फिलहाल हम बाइंग के लिए नहीं जाएंगे। जो हमारा पहला सिचुएशन होगा इसके लिए वो सेल साइड होगा, समझ गए। सो सेल कब करेंगे इसको, तो जो ये चैनल है उसका एक बार डाउन साइड ब्रेकआउट हो जाए तब भी हम देखेंगे, क्योंकि इसका short term trend up trend है। सो एक बार डाउन ट्रेंड आ जाए ओके, तो फिर से ये पुल बैक देखा, फिर से अगर ये डाउन साइड आता है तब हम इधर से सेल साइड करेंगे, मतलब सेल साइड एंट्री लेंगे। तो ये जो हमारा पहला था सेल साइड एंट्री, अभी बाय साइड एंट्री कब लेंगे हम, तो जब ये चार्ट ये जो इसका रेजिस्टेंस लाइन है इसका ब्रेकआउट कर दे तब हम बाय साइड के लिए जा सकते हैं। इसको मैं एक बार आपको बता देता हूँ ये कौन सा रेजिस्टेंस है, सो आपको और बेटर आइडिया है। तो जब आप इसको वन वीक पे शिफ्ट करते हो तो आप देखिए इधर से ये लाइन आ रही है, वो इधर से इसने क्या बना दिया है, एक इन्वर्टेड हैमर टाइप बना दिया है। सो ये भी एक बियरिश साइन होता है कि वन वीक पे इधर एक इन्वर्टेड हैमर बन चुका है। सो अगर ये चैनल का डाउन साइड ब्रेकआउट हो जाता है तो आप सेलिंग के लिए जा सकते हो एक पुल बैक के बाद। अगर अपसाइड ब्रेकआउट होता है तब भी आप क्या है कि बाइंग के लिए जा सकते हो। तो पहले क्या होगा, अपसाइड में इधर से ये ब्रेकआउट करेगा, ओके, तो वेट कीजिए कि ये थोड़ा सा नीचे आए, क्योंकि कभी-कभी होता है कि ये फेक ब्रेकआउट दे दे। सो फेक ब्रेकआउट से बचने के लिए बेस्ट तरीका है कि उसको थोड़ा पुल बैक टाइप देने दो, कंफर्म करने दो कि ये और नहीं गिरेगा या और अप नहीं जाएगा अगर डाउन साइड देख रहे हैं तो। ओके, सो उसके बाद आप इसमें एंट्री ले सकते हो। देखो कोई भी ट्रेड में ऐसा नहीं होता कि आप बॉटम पे बाय करोगे टॉप पे सेल करोगे, ऐसा नहीं होता। आपको राइट अपॉर्चुनिटी की ज़रूरत होती है कि चलो मेरे को एक ऐसा ट्रेड मिलना चाहिए जिसमें मेरा स्टॉप लॉस कम से कम हो, टारगेट अच्छे मिले, मतलब रिस्क रिवॉर्ड रेशियो सही हो, वो सब कुछ सही होना चाहिए और आप 90% श्योर होना चाहिए कि नहीं ये ट्रेड मेरे फेवर में वर्क करेगा। अगर नहीं करता, 10% अगर गलत चला जाता है तो आपने स्टॉप लॉस इसीलिए लगाया है कि आपका ज़्यादा से ज़्यादा लॉस ना हो, समझ गए। सो स्टॉप लॉस लगाना हर ट्रेड में ज़रूरी है, भले ही वो हिट हो जाए लेकिन आपका लॉस ज़्यादा नहीं होगा।
सो, ये सब कुछ बेसिक चीज़ है। अगर आपको हमारा risk management वाला वीडियो देखना है तो वो भी देख सकते हो। आपको पता होना चाहिए कितनी क्वांटिटी मेरे को बाय करनी है, कहाँ बाय करनी है, वो सब कुछ आइडिया होना चाहिए। और जो सभी वीडियो में मैं बोलता हूँ इसी वीडियो में भी बोलूँगा कि आप मेरे को या किसी और को ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। यहाँ इंटरनेट पे, यूट्यूब पे कोई एनालिसिस मिल रही है तो आप उसको देखिए, अगर आपको समझ में आ रहा है तब आप कोई ट्रेड कीजिए अपने रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से। अगर समझ में नहीं आ रहा है तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।